नमस्कार विद्यार्ती मित्रो धोरन अग्यार रसायन विग्नान भाग बै प्रक्रन नमबर नव हाईड्रोजन आजे अपने बैसेगना माध्यम थी तेना विशे अभ्यास करीशू विद्यार्ती मित्व प्रक्रन नी शर्वात करिये ते पहल्ला अपने थोडूक पुंद्रावर्तन प्रक्रन त्रण आवर्त कोस्टक पिरियोडिक टेबल तेना विशे अपने समझवानो प्रक्रन करीशू पिरियोडिक टेबल मां तत्वोनी गोठवनी सेना अधारे करवामा आवीचे सरस आ अवर्त कोस्टक मां पिरियोडिक टेबल नी जमनी बाजू अपने S ब्लोक टत्वो अने तेनी डाबी बाजू P ब्लोक टत्वो देखाई चे आँ S ब्लोक टत्वो इतले के लीथियम, सोडियम, पोटाशियम, रुबीडियम, सीजियम अने फ्रांचियम जेने आपने आलकली तत्वो तरीके ओड़किये चीए त्यार बाद बेरिलियम, मागनेशियम, कैल्सियम, स्टूतियम, बेरियम अने रेडियम जेने आपने आलकलाइन अर्थ तत्वो तरीके ओड़किये चीए पिद्यार्ती मीत्रो आप शोव जानों छो ते प्रमाणे आवर्थ कोस्टक नी अंदर तत्वों नी गोठवनी तेना परमाणूंक्रमांक इलेके अटोमिक नंबर अने तेनी इलेक्ट्रोनिक रचनाने आधारीत होई छे तो S ब्लोक मां रहेला आलकली तत्वों चेनी परमाणूंक गोठवनी इलेक्ट्रोनिक रचना NS1 तरीके उडखाई छे एटले के जो आपने लीथियम विशे समझे तो लीथियम चेनो एटोमिक नंबर छे त्रण सोडियम चेनो एटोमिक नंबर छे अग्यार पोटाशियम जेनो एटोमिक नंबर छे ओग्यार इटले के आ तत्वों जे छे ए तत्वनों इलेक्ट्रोनिक रचना NS1 इटले के तेना S ब्लोक नी अंदर एक इलेक्ट्रोन रहेलो छे लीथियम नी इलेक्ट्रोनिक रचना अपने जो जोईये तो तेनी इलेक्ट्रोनिक रचना थसे 1S2, 2S1 इटले के तेनी S ब्लोक मा एक इलेक्ट्रोन छे आ समझ्या पची हवे आपने जड़ा विचार करिये के अटोमिक नंबर जहनो 1 छे तेवो पदार्थ ते तत्व के जे ब्रह्माण मा विपूल प्रमाण मा मली आवे छे ते तत्वनू नाम शूचे विद्यार्थियो चरस हाइड्रोजन तो आ हाइड्रोजन तत्व आ हाइड्रोजन जे ब्रह्माण मा विपूल प्रमाण मा मली आवे छे तेना उप्योगो भविश्यमा ते इंधन तारीके वप्राईश अके तेना स्त्रोथ एटलो विपूल प्रमाण मां छे अने तेनी इलक्टोनिक रचना पण 1s1 छे तो आवर्थ कॉस्टक मा हाइड्रोजन नू स्थान क्या होई शके तो चलो विद्यार्थियो आपने आजना आ प्रक्रण मा एटले के भाग एक मा हाइड्रोजन प्रक्रण मा आवर्द कोस्टेक मा तेनु स्थान, दाय हाइड्रोजन ना उप्योगो, तेनी उत्पादन, अन्ने तेना गुंधर मों विशे समझवानों प्रयात्न करीशू. दाय हाइड्रोजन समझवानों आपनों आ प्रक्रणनों मुख्य उद्देश शूँँ छे, तो सवती पहल्लू हाइड्रोजननों आवर्द कोस्टेक मा स्थान, नमबर बै, डाय हाइड्रोजननी बनावट समझवी, नमबर त्राण, हाइड्रोजनना समस्था निकोनी जान प्राप्त करवी, नमबर चार, पाणीनु बंधारन तेना भावतीक अन्ने रासाइनी गुंधर मों जानवा, त्यार बाद, आपने बरफनु बंधारन जानवानों प्रायतन करीशूं, केम, के पाणी नुझे घन स्वरूप छे, ते बरफ छे, त्यार बाद, सक्खत एटले के हाड़ वाटर, अने नरम एटले के सौफ्ट वाटर एटले शूं, अने सक्खत पाणी ने नरम के विरीते बनावी शकाई, तेना विशे पन समझवानों प्रायतन करीशूं, नंबर साथ, भारे पाणी एटले के हैवी वाटर, अने तैनी उप्योगीता सूचे, विद्यार्थी मीत्रों, सक्खत हाड वाटर अने हेवी वाटर वच्चे नों तफावत पन आपणे आमा समझीशूं, अने छेले आपने जानवानों प्रायतन करीशूं, हाइड्रोजन पैरोकसाइड नी बनावत, तेना गुण धर्मो, नेनु बंधारन, अने तैनी उप्योगीता जानवी, तो आप्रक्रणनों मुख्य हे तुजे छे, एमा, आजे आपने मात्र हाइड्रोजन नी बनावत, अने हाइड्रोजन ना आवर्त कोस्टक बास थान वीसी समझवानों प्रायतन करीशूं, विद्यार्थियों, हाइड्रोजन, हाइड्रो वत्ता जन, हाइड्रोणनों अर्थ थाई छे, पाणी, अने जन एटले उत्पादन करनार, जन एटले जनरेटर पन आपणे कई शक्ये छिए, तो जे पाणी उत्पन करनार छे, तेने आपणे कई शूं हाइड्रोजन, एटले के हाइड्रोजन ज्यारे, ओक्सिजन साथे सलगे, त्यारे पाणी उत्पन करे छे, अन्ना उपरती, अपने हाइड्रोजन नी एक गुंधर्मा विशेपण आमा समझी शक्ये छिए, के हाइड्रोजन ए एक कमबस्टेबल, इटले के सलगी शक्ये तेवों पदार्थ छे, तो आ रयू हाइड्रोजन विशेनी जानकारी, हवे आपने आवर्थ कोस्टक मा देना स्थान विशेनी चर्चा करीशू, विद्यार्तियों आपने आलकली धातुओना पर्मानवी रचना, इलेक्टोनिक रचना नी साथे साथे आपने समझ्या, के अहीं इने इलेक्टोनिक रचना, एनेस वन छे, तो हाइड्रोजन विशे पण एनेस वन छे तेनी इलेक्टोनिक रचना, केम के हाइड्रोजन नो अटोमिक नंबर छे, वन, वन अटोमिक नंबर, एनो अर्थ ए थाए, के हाइड्रोजन पासे, मात्र, एक इलेक्ट्रोन, अने एक प्योटोन आवेलो छे, अहीं तमें जोईशे कोछो विद्यार थियो कि हाइड्रोजन नो अटोमीक नंबर वान छे ते प्रमाणे तैनी पन इलेक्ट्रोनीक रचना 1S1 छे तो शामाटे हाइड्रोजन आलकली तत्वनी साथे तेनू स्थान न लेता D ब्लोक नी उपर अलग थी तैनू स्थान आपवामाँ आवियू छे आनी अपने सर्खामनी आलकली तत्वो अने ग्रूप सत्तर इटले के हैलोजन ग्रूप नी साथे करिये तो आपने समझी शकी सुँ के हाइड्रोजन सामाटे S ब्लोक तत्वो मां उमेरवाना बदले D ब्लोक नी उपर अलग थी स्थान पामियू छे तो मुख्यत्वे आपने जोईए के हाइड्रोजन जेचे एननु 1S1 इलेक्टोनिक रचना जे आलकली तत्वो प्रमाणे एनने अनुरूप छे छता पन तेनु स्थान आवर्थ कोस्टक मां आलकली तत्वो नी साथे आपवामा अवियू न थी तो एना प्रमाणे आपने जोईए तो मुख्यत्वे हाइड्रोजन जेचे ए हाइड्रोजन आलकली तत्वो अने हेलोजन ए बन्ने ना साथे रई अने एक इलेक्ट्रोन गुमावी अने धन भारीत आयन तेज प्रमाणे हेलोजन नी जेम एक इलेक्ट्रोन मेडवी रून भारीत आयन बने चे विद्यार्थियो हवे दमे स्क्रीन उपर जोई शको छो के आ हाइड्रोजन नी शोद सव प्रतम सोलमी सदीमा थाई हती अने आ हाइड्रोजन सव प्रतम पारासलस द्वारा आयरन अने सलफ्यूरिक एसीड वच्चे रासायनिक प्रक्रियामा उत्पन थयो हतो तेम जुवामा आवियो हतु रासायनिक प्रक्रिया द्वारा उत्पन थैल आ वायूनु नाम शुँँ छे तेना विशेनी वैग्णानिक पैरासलस ने जान न हती परन्तु 766 मा पैग्णानिक केवेंडी शे जेने प्रयोक्ती उत्पन न कर्यो हाइड्रोजन वायू अने तेनु नाम हाइड्रोजन छे तेवु लेवसियर द्वारा आपफामा आवियू हतु आ हती हाइड्रोजन नी शोध विशेनी वात। त्यार बाद आपणे जोईये कि आवर्थ कोस्टक मा हाइड्रोजन नु स्थान अने तेनी ग्रूप एलिमेंट अने ग्रूप सत्तर ना एलिमेंट नी साथे नी सर्खामनी आवर्थ कोस्टक नु प्रथम तत्व जेनो एटोमीक नंबर छे एक एटले कि आणू क्रमांग छे एक तेनू संकेत चिन्न छे एच अने तेनो आणू भार छे 1.00794U एटले कि आपने एने 1.008 पन कई शक्ये आम आवर्थ कोस्टक मां साउथी नानू अने हल्कू तत्व जे प्रथम स्थान धरावे छे जे आपने जोयू हमला जावर्थ कोस्टक नी अंदर जे बाँ एक प्रोटोन औने एक इलाक्टोन रहेला छे प्रोटोन अपने जानिये छिए ते प्रमाणे नूकलियस मां रहेल छे औने इलाक्टोन तेनी आसपास आवेल ओर्बीट मां फर्तो रहे छे एनो मतलाब एम ठयो विद्यार्थियो के हाइडरोजन मा निूटरोन नी संख्या जीरो छे हाइडरोजन मा निूटरोन आवेलो नती अनने बीजू जेहरे जोयूये त्यारे ब्रम्माण मा हाइडरोजन नू प्रमाण सित्ते टका जेतलू छे अने प्रुथ्वी मां 15 डका जेतलो हाइड्रोजन रहेलो चे जे आपने प्रक्रनी शर्वात मां जोयू हतु के वी पूल प्रमाण मां मली आउतो वायू जेने आपने हाइड्रोजन तरीके उड़किये छिये हवे आपने साते साते तेनी इलेक्टोनिक रचना अने आलकली धातुनी सातेनी सर्खामनी जोयू विद्यार्थियो इलेक्टोनिक रचना हाइड्रोजन नी वनेस वन छे जे एस वी भाग मां आवेला आलकली तत्वो इतले के लीथियम, सोडियम अने पोटाशियम ने अनुरूप छे जे प्रमाणे लीथियम, सोडियम, पोटाशियम एस वी भागना तत्वो एक इलेक्टोन गुमावी ने धन विजभारीत आयन बनावे छे तेज प्रमाणे हाइड्रोजन पन एक इलेक्टोन गुमावी ने धन विजभारीत आयन बने छे त्यार बाद बिजी सर्खामणी आपड़े जोईये तो जे रीते आलकली धातू हाइड्रोजन नी साते ओकसाइड्स नी साते हेलोजन नी साते अने सलफाइड्स नी साते अलग अलग पदार्थ बनावे छे चेमके हाइड्रोजन साते हाइड्राइड बनावे छे, ओकसीजन साते ओकसाइड बनावे छे, हेलोजन साते हेलाइड अने सलफर साते सलफाइड बनावे छे ते प्रमाणे हाइड्रोजन पन ओकसाइड्स हेलाइड अने सलफाइड बनावे छे त्यार बाद 3G सर्खामणी अगर आपणे S विभागना तत्व साथे जोईए तो S विभागना तत्वनी आयनिक एन्थालपी ओची छे परन्तु हाईड्रोजननी आयनिक एन्थालपी खुब वधारे छे विद्यार्थी मिद्रो आयानिक एंधाल्पी एटले शुम्? याद करो आयानिक एंधाल्पी एटले सरस, कुप सरस सामान्य स्तितीमा हाईडरोजन धात्वीक लाक्षनीकता धरावतो नथी तेनु कारण हाइड्रोजननी आयनिक एंथालपी खुब वधारे जे जो एनी एंथालपी वधारे जे तेती ते धातु तरीके लाक्षणिक तामा सामान्य मरिस्तितीमा होतो नथी विध्यार्थियों आ साते-साते आपने धातुनी आयनिक एंथालपी ओछी छे तेती धातुनी प्रतिक्रियात्मकता वधारे होई छे इटले कि आपड़े एस विभागना तत्वों मा जोईए तो तेनी आयनिक एंथालपी हाइड्रोजननी आयनिक एंथालपी करता ओची होवाती धातु खुबत जडपती प्रतिक्रिया दर्शावी सके जे परन्तु हाइड्रोजन प्रतिक्रिया आत्मक्ता नथी दर्शावतो ह प्लस आयनिक करता गणू नानू छे जे सामान्य पर्मान विया अने आयनिक कद करता गणू नानू छे एटले के आपने जानिये चीए हाइड्रोजननो आटोमीक नंबर छे वन एटले तेनी साइस खुबज नानी छे अवे जेतली नानी साइस छे ए उपर थी ते एक इलेक्ट्रोन ज्यारे आपे छे त्यारे तेनू कद तेना थी वधारे नानू बनी जाये चे एटले ज्यारे H प्लस धन आयन बने चे तो तेनू कद सामान्य पर्मान विया अने आयनिक कद करता खणू नानू होवाती H प्लस आयन मुक्त प्रणे अस्तित्व धरावतो न थी जे हम्मेशा संयोजन स्वरूपे होई चे विद्यार्तियो H प्लस आयन सामाटे मुक्त स्वरूपे होतो न थी ते जवाब तमारी नोटबूग मा तमें लखी लेशो कारण के तेनू पर्मान विय कद खुबज नानू छे हवे आपने ग्रूप सत्तर ना एटले के हैलोजन तत्वनी साथे हाइड्रोजन नी समान्ता अने असमान्ता विशनी चर्चा करीशो अलकली तत्वो साथे नी समान्ता अने असमान्ता तमें बराबर समझी गया हाशो तो हवे ग्रूप सत्तर इटले के जे इलेक्ट्रोण नेगेटिव एलिमेंट तरीखे ओडखाई छे तेनी साथे अपने हाइड्रोजन नी चर्चा करीए विद्यार्तियो ग्रूप सत्तर पची आवेलू ग्रूप अढ़ार नू एलिमेंट नू तत्व एटले के जे उम्दा वायू तरीखे ओडखाई छे अने तेनी इलेक्ट्रोणिक रचना आपने शव जानियें छिये ते प्रमाणे एनेस्टू एन्पी सिक्स छे एटले के आ वायू ओक्टेज स्ट्रक्चर धरावतू होवा थी ते जडबती कोईडी साथे प्रक्रिया करता न थी अने ते थी तेने उम्दा वायू कईये छिये तो हाइड्रोजन नी साथे रहेला ग्रूप 17 ना हीलियम वायू नू इलेक्ट्रोनिक रचना प्राप्त करवा माटे हाइड्रोजनने मात्र एकज इलेक्ट्रोनी जरूर छे हाइड्रोजननी एलक्टोनिक रचना शूंचे विद्यार्थियो सारस 1s1 अने हीलियमनी रचना 1s2 तेथी आपने कई शक्ये कि हाइड्रोजन एक इलक्टोन मेडवी अने हीलियम वायू जेवी एलक्टोनिक रचना धरावी अने ते पन एक ओक्टेट स्ट्रक्चर मेडवे छे अने रून वीजभारीत आयन बने छे आयनिक एंथाल्पी नी बात करिये तो हैलोजननी साते हाइड्रोजननी एंथाल्पी जरा वधारे मलती आवे छे आपने जोयुँ ऐस ब्लोग तत्वोनी आयनिक एंथाल्पी घणी ओछी छे पर्ण्तु हैलोजन गुरूप ना तत्वोनी एंथाल्पी हाइड्रोजननी एंथाल्पी नी साथे थोड़ी वधारे मलती छे हेलोजन नी जेम हाइड्रोजन पन द्वी पर्मान वीय अणू बनावे छे इद्यारतियों द्वी पर्मान वीय अणू एटले शुँ H2 जैन्ने आपने द्वी पर्मान वीय अणू कई शकी सुँ परंतु हाइड्रोजन नी प्रतिक्रियात्मकता हेलोजन करता ओची छे हेलोजन हाइली नेगेटिव ग्रूप छे हेलोजन एटले फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन जे आपने आई आवर्त कोस्टक मा जोई शकीये छिए फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन, एंटमोनी जेने आपने हेलोजन ग्रूप तरीके ओड़कीये छिए तो आ ग्रूप हाइली इलेक्ट्रो नेगेटिव ग्रूप छे तेती तेनी प्रतिक्रियात्मक्ता वधारे छे जे उपरती आपने समझी शक्ये के हाइड्रोजन हीलियम वायूनू उदाहरन नी साथे उम्दा वायूनू स्ट्रक्चर हासल करेचे अने ते एक स्टेबल बनी शकेचे रूण विजभारीत आयन चाईने हवे आपने आगळ जोईशू के तेनी प्रतिक्रियात्मक्ता हेलोजन करता खुब ओछी छे आम हाइड्रोजननू परमाण विये बंधारन साधू होवा थी ते मोटे भागे दरेक तत्वो कया कया तत्वो जमके S विभागना तत्वो लिथियम हाइड्राइड, सोडियम हाइड्राइड, पोटास्यम हाइड्राइड, बेरिलियम हाइड्राइड, बेरियम हाइड्राइड उप्रांत कार्बन, ओक्सिजन, नाइट्रोजन दर्रेकनी साथे जड़पती सईयों जाये चे अने सईयों जणों बनावे चे मोटे भागे तत्वीय हाइड्रोजननू अस्तित्व डाय हाइड्रोजन स्वरूपे एटले के द्वी पर्मान वीय स्वरूपे होई चे जैने आपड़े ह2 तरीके ओड़खिये चिए तो विद्यार्थियों हवे तमे समझी गया हाशो के हाइड्रोजन आलकली धातू साथे पन समानता धरावे चे अने हेलोजन साथे पन समान्ता धरावेचे परन्तों साथे साथे क्याक क्याक असमान्ता पन धरावेचे जेम के तेनी आ आयनीक इंथालपी तो आरी तेनु समान्ता अने असमान्ता बन्ने धरावतु होवा थी हाइड्रोजन ने आवर्थ कोस्टक मा कोईपन ग्रूपना तत्वनी साथे मुकवाना बदले तेनु स्थान आवर्थ कोस्टक मा बराबर वच्चे एटले के D ब्लोकना तत्वनी उपर आपवामा आवियो छे विद्यार्थियो हवेत में समझी गया के शामाटे हाइड्रोजन एस ब्लोक मा पण नथी मुकवामा आवियो इतले के आलकली धातु साथे पण तेनी रचना करवामा नथी आवि अने ग्रूप सत्तरना एलिमेंट एतले के हेलोजन ग्रूप साथे पन तेने मुखवामा नथी आव्यो तो आ हती हाइड्रोजन नी आवर्थ कोस्टक मा स्थान विशेनी माही थी आ उपरांध हमे आपने आगर जोईशू विद्यार्थियो के एनी अलगता नी साथे साथे आ हाइड्रोजन ना उपव्योग विद्यार्थियो अपने सा माचे हाइड्रोजन ने प्रक्रण ने अमा अपने भणवामा क्याक्या अपने हाइड्रोजन नो उप्योग करिये छिए तो सवती पल्ला वाद करिये विद्यार्तियो तो आपना शरीर मा रहेल प्रोटीन कार्बोदीट पदार्थ वगेरे एमा हाइड्रोजन विपूल प्रमाण मा रहेलो छे अपने सवजानियत छिये के पाणी नी बनावट पाणी जे अपना जीवननू खुबज अगत्यानू तत्व छे पाणी वगर अपनी सजीवनी जिन्दगी शक्य न थी तो ए पाणी नी बनावट मा उप्रांत कार्बनीक पदार्थ नी बनावट मा अने मुख्यत्वे विद्यार्थियो रोकेट मा बलतन तरीखे पन हाइड्रोजन उप्योगी छे एनू कारण छे के हाइड्रोजन नो अक्टेन आग खुब ज उँचो छे तेती दे प्रदूशन फेलावतु नती अने खुब जड़पती छलगे छे माटे बवीश्यमा हाइड्रोजन नो उप्योग बलतन तरीखे पन थाई शक्ये छे मनुष्य अने प्राणियों नी पेशियों माँ पन हाइड्रोजन रहेल छे नूकलियर रियक्टर माँ पन वापर वामा आवे छे गैसोलिन नी बनावट माँ धातू शोदन विद्या एटले के मैटरलर जी ते माँ पन हाइड्रोजन उप्योगी छे ते उप्रांद आपड़े जो विद्यार्थियों समझे तो तमेश वेल्डिंग थतू तो क्याक ने क्याक जोयू जह शे है न वेल्डिंग थतू तो जोयू छे ने तो त्यां पर ओक्से असिटिलीन एणी फ्लेम होई छे जे आपनने उप्योगी थाई छे हाइड्रोजन ना उप्योग मां तो आपर ओर्थी आपड़े समझी शक्ये छिए के हाइड्रोजन केटलू उप्योगी तत्व छे तो आ उप्योगी हाइड्रोजन तत्व छेनी बनावट पन आपड़े समझवी जरूरी छे हाइड्रोजन लाबुरेट्री मा अने फैक्ट्री मा तिम बनने रीते इतले के अउध्योगी उत्पादन अने लाबुरेट्री मा थोड़ा प्रमाण मा उत्पादन ते अपने समझवानों प्रयत्न करीशू ते उपरती पहला आपने विचारिये के विद्यार्तियों समस्थानी को एटले शुम शुम की दू समस्थानी को एटले याद करो भाग एक प्रक्रन नंबर एक बराबर तो हाइड्रोजन ने पण समस्थानी को आवेला छे हाइड्रोजनना समस्थानीको जेमा न्यूट्रोननी संख्या जुदी-जुदी छे जेने आपने समस्थानीको तरीखे उळखिये छे तो हाइड्रोजनना समस्थानीको विशे आपने अई अभ्यास करीशू स्लाइड उपर तमें जोईशको छो के हाइडरोजन ने त्राण समस्थानी को आवेला चे प्रोटियम, ड्यूटेरियम अने ट्रीटियम प्रोटियम एटले के जहनों आपने इलेक्ट्रोन नी साथे साथे तेनी अंदर एक प्रोटोन रहेलो चे जहने आपने प्रोटियम तरीखे ओड़ाखिये चीए एनी व्याख्या समझवानों प्रयतना करी सु, समान परमाण विये क्रमांक एटले के जहरेक्णों समान रहेलो चे परंतु दोड क्रमांक, एटले के ए जहना जुधा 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 छे तेने आपने समस्थानी को कहिये चीए एनो मतलब केंद्र मा रहेल न्यूट्रोन नी संख्या जुदी-जुदी छे अहीं आपने हाइड्रोजन ना त्रोण समस्थानी को दर्शाव्या छे हाइड्रोजन जैने आपने आहीं प्रोटियम तरीखे ओड़क हिये छिये जैमा केंद्र मा मात्र प्रोटोन नी एकत संख्या रहेली छे अने फर ते एक इलेक्ट्रोन आवेलो छे नंबर बै समस्थानीक मा ड्यूटेरियम जैने अंदर एक प्रोटोन अने एक न्यूट्रोन तैना न्यूकलियस मा आवेलो छे अने एक इलेक्ट्रोन तेनी कक्षामा ब्रहमन करे छे त्यार बाद हाड्रोजनना त्रीजा नंबर नुँ समस्थानीक जैने आपने ट्रीटियम तरीखे ओड़किये छिये जैमा एक प्रोटोन अने बै न्यूट्रोन आवेला छे अने तेनी फर्ते एक इलेक्टरोन कक्षामा भ्रहमन करे जे विद्जार्थियो आज इत्रपर्थित में समझी शक्या हसो के हाड़ोजनना त्रोन सम्स्थानिक प्रोटियम, ड्युटेरियम अने ट्रीतियम जेमा प्रोटोननी संख्या अने इलेक्ट्रोननी संख्या एक सर्खी छे, परन्तु तेमा न्यूट्रोननी संख्या जुदी-जुदी छे, अने तेना आधारे तेनो दल्क्रमांक जुदा-जुदा छे, दल्क्रमांक न्यूक्लियस ना रहेला प्रोटोन अने न्यूट्रोन उपर आधारीत छे, तेती दरेक समस्थानिक ना दल्क्रमांक जुदा-जुदा छे, तो विद्यार्थियों हवे तमने खबर पड़ी गई हशे, के समस्थानिक इटले शुँँ, तेमा ट्रीटियम जे छे, ए खुबज सक्रिय रेडियो एक्टिव समस्थानिक छे, हवे आपने आगर जोईशु, हाइड्रोजन ना स्त्राण समस्थानिकों मा प्रोटियम मा न्यूट्रोन न थी, ड्यूटेरियम मा एक न्यूट्रोन आवेलो छे, जारे ट्रीटियम मा ब्या न्यूट्रोन आवेला छे, प्रोटियम ए मुख्य समस्थानिक छे, जे मुख्य तवे पंचानू टका जेतलो अस्तित्वमा ब्रह्माड मा आवेलो छे, ड्यूटेरियम भारे हाइड्रोजन तरीखे पन ओलखाई छे, अने आपने जो प्रोटियम औने ट्रीटियम नो रेश्यो जोईए, तो प्रह्माड मा प्रोटियम 10-18 प्रपोर्शन मा आवेलो छे, ज्यारे तेनी सामें ट्रीटियम मात्र एक भाग, इटले के प्रोटियम औने ट्रीटियम ना भाग मा ट्रीटियम मात्र एक भाग छे, त्यारे प्रोटियम 10-18 भाग मा अवेलेबल छे, तो आ हाइड्रोजन न समस्थानीको तेनी इलेक्टोनिक रचना समान होई छे परन्तु तेना रासायनी गुणधर्मों पन साते साते समान होई छे इतले के समस्थानीक मां इलेक्टोनिक रचना अने रासायनी गुणधर्मों समान होई छे तेना प्रक्रियाना वेगमा तफावत जुवा मले छे तेनु मुख्य कारण छे बंद वियोजन एंथालपी पिद्यार्थियो बंद वियोजन एंथालपी एटले शुँ बंद वियोजन एंथालपी एटले तमे जड़ा आगल आपने जे चेप्टर मा भणी गया ते उपर थी समझवानू प्रयत्न करीशूं बंद एंथाल्पी एनो अर्थ शूं थाई चे के वायू अवस्थामा रहेल बै पर्मानू वच्चे रहेला खास प्रकारना एक मोल बंद ने तोडवा जरूरी उर्जा जे बंद एंथाल्पी तरीके ओलखाय छे फरिवक्षत आपने समझचू विद्यार्थियो बंद एंथाल्पी अथ्वा तो बंद वियोजन एंथाल्पी जेने आपने बॉंड एंथाल्पी पन कईये छिये वायू अवस्थामा रहेल बै परमाणू वच्चे रहेला खास प्रकारना एक मोल बंद ने तोडवा वप्राती उर्जा के जरूरी उर्जा जे बंद एंथाल्पी तरीके उडखाय छे अने बंद एंथाल्पी नो एकम छे किलो जूल पर मोल विद्यार्थियो अपने जारे हाइड्रोजन बंद नी वाद करी रहा छी ये त्यारे एच एच बंद एनी एंथाल्पी छे 435.8 किलो जूल पर मोल जे तमें जोईशको छो के खुबज वधारे छे तो विद्यार्थियो आने आपने कैशू बंद वियोजन एंथाल्पी तो आ बंद एंथाल्पी जेनो एकम किलो जूल पर मोल छे हवे आपने आईयां जोईए के बंद वियोजन एंथाल्पी जे आपने स्क्रीन उपर देखाई छे तेमा थी खास हाइड्रोजन इनी बंद वियोजन एंथाल्पी खुबज वधारे होई छे अने बंद वियोजन एंथाल्पी वधारे होवाना कारणे हाइड्रोजन ने तोडवो एटलो अशक्य होई चे हाइड्रोजन बंद सरडताती तूटतो नती अने ते हमेशा प्रतिक्रियात्मकता दर्शावतो नती विद्यार्तियों स्क्रीन उपर आप जोई शको चो के जे प्रमाणे हाइड्रोजन नी बंद वियोजन एंथाल्पी साथे साथे तेनी इलेक्ट्रोन गेन एंथाल्पी कारण हाइड्रोजन ह प्लस अने ह माइनस बंदे तरीके अस्तित्व धरावे चे स्क्रीन उपर आपने देखाई चे के अहीं हाइड्रोजन ए तेनो अवस्थामा रहेला मोटा भागे आ समस्थानी कोने कोने शोध्या हाता हाइड्रोजन ना जेत्रण समस्थानी को विशे आपने अभ्यास कर्यो ते समस्थानी को वैज्णानीक हेरोल्ड ने परमाणमी ये दर जेनू बै छे तेवा समस्थानीक ना हाइड्रोजन ने भावतिक पदतिती जुदा पाड़्या तेती देने नोबल पारितोशिक मल्यू हतु हवे आपने डाई हाइड्रोजन नी बनावत विशे समझवानों प्रयातन करीशु डाई हाइड्रोजन नी बनावत विध्यारतियो डाई हाइड्रोजन मोटे भागे सित्योते टका पेट्रो रसायनमा थी बनावामा आवेचे अढ़ा टका जेतलू कॉलसामा थी चार टका जेतलू जलिय द्रावणना विध्युत्वी भाजन थी अने एक टका जेटलो डाय हाइड्रोजन अन्य स्त्रोत मां थी उत्पन करवामा आवे छे एटले के आपने जोईश किये चीए कि डाय हाइड्रोजन ना उप्योगों कितला बदा चे कि जेथी तेनी बनावट आपने अलग-अलग पद्धती थी करिये चीए विद्यार्तियों हैं तमने डाय हाइड्रोजन नी बनावट माटे जेमके एक फ्लास्क चम्बूनी अंदर अपने जिंक ना टुकडाना खेला चे उपर थी डायलियोड हाइड्रोक्लोरिक एसीड अत्वातो सल्फियूरिक एसीड अंदर उमेरवामा आवे छे अने तेना प्रक्रिया थवा थी आपने बाजुमा हाइड्रोजन वायू पाणी करता हलको होवा थी ते उपर आपने प्राप्त थाई चे जे चित्रद्वारा आप समझी शक्सो आ उप्रांत आपने जो जोईये तो आ डाई हाइड्रोजन वायू तेनी बनावत प्रयोक्षालामा अने व्यापारी द्रस्टिये एटले के अउध्योगीक रीते पन करी शक्काई छे प्रयोक्षालामा जहरे डाई हाइड्रोजन नी बनावत करवामा आवे त्यारे ते खुब अच्छा प्रामाणमा होई छे जे अपने हमना चित्रमा जोईयू जिंक प्लस 2HCl गिवज ZNCl2 प्लस H2YU जिंक नी हाइड्रोक्लोरिक असीड साते प्रक्रिया थता जिंक क्लोराइड अने डाई हाइड्रोजन वायू तरीखे मले छे तेज रीते प्रायोक्षाडामा जिंक नी सोडियम हाइड्रोक्साइड साते प्रक्रिया थता सोडियम जिंकेट अने डाई हाइड्रोजन वायू मले छे जिंक प्लस टु अने ओएड्रोजन गेस अपनने मले छे विद्यार्थियो प्रायोक्षाडामा डाई हाइड्रोजन गेस नू उत्पादन खुबच थोड़ा प्रामालमा थतु होवा थी आपने अहीं जिंक ने वापरी शक्ये छिये परन्तु व्यापारीक धोरणे एटले के इंदेस्ट्रियल उत्पादन मा जिंक न उप्यो आपनने वधारे मोंगो पड़े छे आम धातुनी एसीड अने बेस साथे प्रक्रिया थता डाई हाइड्रोजन प्रयोक्षाडामा उत्पनन करी शकाई छे हवे आपने डाई हाइड्रोजन नी व्यापारीक पद्धती थी उत्पादन जोईशुन साथी पल्लू विद्यूत विभाजन थी उत्पनन करी शकाई छे विद्यूत विभाजन मा अपने प्लेटीनम विद्यूत द्रू तरीके वापरिये अने इलेक्ट्रोलसिस जहने आपने कईये छिए इलेक्ट्रोलसिस तो 2H2O गिव्ज 2H2 प्लास 2O2 एटलेके 2H2O नू प्लेटीनम विद्यूत द्रू अगर आपने वापरिये तो डाय हाइड्रोजन अने डाय ओक्सीजन मले छे त्यार बाद निकल ने जो विद्यूत द्रू तरीके वापरिये तो बेरियम हाइड्रोक्साइड एटलेके बीये ओएज ट्वाइज मां थी बेरियम डायोक्साइड अने डाय हाइड्रोजन गेस छुटो पड़े छे आ व्यापारिक पद्धती पछी आपने आगल बीजी व्यापारिक पद्धती जो जोईए तो ते पद्धती मां दरियाना पाणीनू विद्यूत विभाजन करी अने आपने डाय हाइड्रोजन गेस उत्पन न करी शक्ये छीए दरियाना पाणी मां 2 NaCl एटले के सोडियम क्लोराइड प्लस H2O दरियानू पाणी जेमां सोडियम क्लोराइड रहेलो छे तेनू विद्यूत विभाजन थता Cl2 गेस प्लस H2 गेस अने सोडियम हाइड्रोकसाइड मले छे विद्यार्तियो दरियाना पाणी ना विद्यूत विभाजन थी आपने खुबज मोटा प्रमाण मां डाय हाइड्रोजन गेस नू उत्पादन करी शक्ये छीए त्यार बाद हाइड्रोकार्बन नी उँच्छा ताप मने पाणी नी वरार साथे नीकल उद्धीपक नी हाज्रीमा प्रक्रिया थता पन डाय हाइड्रोजन गेस विपूल प्रमाण मां मले छे हाइड्रोकार्बन नी कुबज उँच्छा ताप मने एटले के बार सो सित्तेर केल्वीन तेंप्रेचरे नीकल उद्धीपक नी हाज्रीमा ज्यारे हाइड्रोकार्बन मीथेन इथेन प्रोपेन नी प्रक्रिया करवामा आवे त्यारे अहीं आपनने डाय हाइड्रोजन मले छे जेने आपने CO-3H2 एटले के अहीं आने आपने जल्वायू तरीखे पन ओडखी शक्ये छिये त्यार बाद व्यापारिक पद्धतीमा जोईशू लेन पद्धती लेन पद्धतीमा आइरन प्लास H2O एनू ओक्सिडेशन थावा थी Fe3O4 अने डाय हाइड्रोजन विद्यार्थियो आप्रक्रिया साइन्सू बतावे छे इनू मतलब लेन पद्धती ए रिवर्सिबल पद्धती छे एटले के आईरन माथी आपने Fe3O4 बने अने डाय हाइड्रोजन ने आपने अलग करी लईए त्यार बाद आ Fe3O4 माथी फरी आपने रिडक्षन करीने Fe प्राप्त करी शक्ये छिये एटले के आ प्रक्रिया कांटिनिवस चालती प्रक्रिया छे जे व्यापारिक उत्पादन माटे खुबज अगत्यानी छे अहीं तमें जोई शको छो के आ Fe3O4 आपने अहीं जलवायू साते प्रक्रिया करता आगल रिडक्षन थाई अने अपनने पाचो Fe मले छे विद्यार्तियों आ प्रक्रिया मां सव प्रतम आपनने Fe plus H2O जे मा Fe3O4 मल्यू जे ओक्सिडेशन पत्दती छे त्यार बाद आ Fe3O4 नी जलवायू साते प्रक्रिया थता Fe plus CO2 plus H2O मले छे जे रिडक्षन पत्दती छे अने आ Fe 5 आपने प्रक्रिया नी शरुआत करवा माटे वाप्री शक्ये छिए त्यार बाद आपने अहीं बीजी व्यपारीक पत्दती जोईशू जेने आपने बौस पत्दती तरीके ओड़किये छिए बौस पत्दती मां कार्बन एटले के कोल अथ्वा कोक नू H2O साते 127 केल्विन तापमाने प्रक्रिया थता अहीं आपने जलवायू मले छे आपने सीन गेस तरीके पन ओड़की शकिये छिए आ सीन गेस नी जारे H2O साते 167 केल्विन तापमाने फेरस क्रोमेट नी साते प्रक्रिया करवामा आवे त्यारे वधू प्रमाणमा डाय हाइड्रोजन गेस मले छे जे डाय हाइड्रोजन गेस बौस पद्धती द्वारा आपने मेडवी शकिये छिए विद्यार्तियों आमा एक नाम में किदू CO प्लस H2 जेने आपने सीन गेस तरीके ओड़कीये छिए तो सीन गेस एटले शूं जे आपने आई स्लाइड मा हवे जोई शूं सीन गेस एटले के कार्बन मोनोकसाइड अने डाय हाइड्रोजन वायू नू मिश्रण CO प्लस H2 जे जलवायू तरीके ओड़काई छे मिथेनोल अने बीजा हाइड्रोकार्बनना संसलेशन मा आ जलवायू उप्योगी होवाती ते सांसलेशेत वायू तरीके पण ओड़की शकाई छे एटले के सीन गेस आ सीन गेसनो उत्पादन सुवेज, लक्ड़ानो भुको, वगेरा तेना टुकडा, समाचार पत्र के कागल तेमा थीपन करवामा आ आवे छे कोलसा माती सीन गेस बनावानी प्रक्रिया ने कॉल गेसी फिकेशन कहवामा आवे छे विद्यार्तियों, कॉल गेसिफिकेशन एटले शुँँ सरस, कॉलसा माती सिन गेस बनावानी प्रक्रिया जे प्रक्रिया ने आपने कॉल गेसिफिकेशन कहिये छिये त्यार बाद अपने बीजी प्रक्रिया जोईसू जहने आपने कैसु जल वायू स्थानांतर प्रक्रिया आइरन क्रोमेट उद्धी पकनी हाजरीमा सीन गैसमा रहेल कार्बन मोनोकसाइड नी पाणी नी वरार साते जहरे प्रक्रिया करवामा आवे त्यारे डाय हाइड्रोजन ना उत्पादन मा वधारो थाई शके छे आने आ वधारो जे आपने जल वायू स्थानांतर प्रक्रिया तरीके पन उळखवामा आवे छे विद्यार्तियो हमना आपने लेंस प्रोसेस आने बोस प्रोसेस जे जोई ए प्रोसेस मा तमने जे दर्शावामा आविव तेमानी एक पद्धती जेने आपड़े कॉल गेसिफिकेशन कईये छिए अने बीजी पद्धती जेचे जे जलवायू स्थानांतर प्रक्रिया तरीके उलखवामा आवे छे आ जलवायू स्थानांतर प्रक्रिया ने डाय हाइड्रोजन ना विपूल प्रमाणमा उत्पादन करवा माटे वापरिये छिए अने तेना माटे आपने त्या आइरन क्रोमेट एफिसी आरो फोर नो उद्धिपक तरीके उप्योग करिये छिए अगर आपने जोईए जलवायू स्थानांतर प्रक्रिया माँ CO2 वायू जे उत्पन्न थाई छे ए CO2 वायू ने सोडियम आर्सेनाइट ना द्रावन माथी पसार करता आ सोडियम कार्बन डायोकसाइड वायू दूर करी शकाई छे नीचे आपने रियाक्षन जोई शकी सु के CO2 गैस प्लास H2O गैस एमा ती आपनने CO2 गैस अन्ने H2 गैस मले छे विद्यार्तिव आमाती CO2 गैस नी आपने जरूर नती तो आ गैस ने आपने दूर करवा आ जलवायूने सोडियम आर्सेनाइट ना द्रावन माथी पसार करिये तेती CO2 गैस ए हलको हवाती उडी जाय चे अने आपनने डाय हाइडरोजन गैस मले छे हवे आपने जोईशू डाय हाइडरोजन ना भावतिक गुण धर्मो डाय हाइडरोजन रंग विहीन वास रहीत स्वाद रहीत अने दहंसिल वायू छे हवा करता हलको पण चे तेती ते प्रक्रियामा जडप्ती आपनने उपर तरतो जोवा मले छे पाणी मा ते अध्राव्य रहेलो छे तेनू गलन बिंदू अधार पॉइंट तोत्तेर केल्वीन अने उतकलन बिंदू त्रेवीस पॉइंट सड्सट केल्वीन आवेलू छे तेना रासा एणी गुण धर्मों विशे जहरे जोईए तो एच एच बंद 2000 केल्वीन ताप माने मात्र 0.081 तका जेतलो तूटे छे जहरे 5000 केल्वीन ताप माने ते 5.5 तका जेतलो तूटे छे अने तेना उपर थी आपने तेनी बंद एंथाल्पी उँची होवा थी ते रूम ताप माने निश्क्रिय रहेलो छे आपने आगल जोईँ ते प्रमाणे एक इलेक्ट्रोन गुमावीने औने एक इलेक्ट्रोन मेडवीने ते धन आयन औने रून आयन रून भारित बने चे उपरान ते स सईयोजक बंद पन बनावी शके चे एटले के ते भागीदारी पन इलेक्ट्रोन नी करी शके चे हेलोजन साते नी प्रक्रिया थवाती हाइड्रोजन हेलाइड बनावे छे आयोडेन साते नी प्रक्रियामा उद्धी पकनी हाजरीनी जरुर पड़े छे अने ते साते डाइ नाइट्रोजन अने डाइ ओक्सिजन साते नी प्रक्रिया जेमा डाई नाइट्रोजन साते एमोनिया जे हेबर पद्धती तारीखे ओलखाई छे डाई अक्सीजन साते ते पाणी बनावे छे जे प्रक्रिया उसमा क्षेपक छे अने साते साते आपने तेना धातू, आयन अने अक्साइड नी प्रक्रिया जो जो ये तो उँचा ताप मने ते धातू साते सैयो जाईने तेना हाईडराईड बनावे छे जलिय द्रावन अने तेना आयन साते ते रिडक्षन पन करे छे आ प्रमाणे कार्बनिक संयोजनों साते पण ते प्रक्रिया करी ते उद्धिपक निकलनी हाजरीमा वनस्पती घी बनावे छे अने ओलिफिननू हाइड्रो फॉर्मिली करण करता आलडी हाइड बनावे छे पिद्यार्थिव आपने हाइड्रो फॉर्मिली करण एकले शूँ ते समझवानों प्रयात्ना करी शूँ अने त्यार बाद आपने स्वाध्याई हाइड्रो फार्मिलेशन एटले देने ओक्सो प्रोसेस तरीखे पन उलखवामा आवेचे द्वीबंध धरावता संयोजन मा हाइड्रोजन परमाणू अने फोर्माल्डिहाइड ग्रूप उमेलता मुख्य निपच तरीखे एक के वधू आलडिहाइड मलेचे जैने हाइड्रो फार्मिलेशन केवामा आवेचे प्रोपेन जैनी सीयो अने एजटू उमेलता एन ब्यूटानल अने आइसो ब्यूटानल मलेचे जै पद्दती हाइड्रो फार्मिलेशन चे त्यार बाद हाइड्रोजनी करण जैनी एज सातेनी प्रक्रिया हाइड्रोजन परमाणू बिजा सैयोजन के तत्व वच्चेनी रासायनिक प्रक्रिया जैमा नीकल, पेलेडियम, के प्लेटिनम उद्दिपक तरीके वप्राई अने हाइड्रो कार्बन नो द्वी बंद के त्री बंद तूटे तेने हाइड्रोजनी करण कहवाई छे इथिलिन प्लस डाय हाइड्रोजन एमा ती इथेन जे हाइड्रोजनी करणनी प्रक्रिया छे पिद्यार्तियो तमें हावे समझी गाया हशो के आजे आपने हाइड्रोजन विशे केटलू समझवानों प्रयत्न कर्यो तो चलो हवे आपने थोड़ू स्वाध्याई जोई लेशू समझावो हाइड्रोजनी करण सीन गेस जल वायुस्तानांतर प्रक्रिया अने बलतन कोश बंद वियोजन एंथाल्पी ने चड़ता क्रम्मा गोठवो एच एच डी डी अने एफ एफ विद्यार्तियो नमस्कार हवे पची आपने बीजा भाग मां मड़ीशू